Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही सॉफ्ट से नान की रेसिपी। इसके लिए हमें चाहिए गहरा बर्तन। इसमें मैंने लिया है वन फोर्थ कप के करीब दही। मैंने लिया है आधे चम्मच से भी कम नमक, बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा से भी आधा हमें बेकिंग पाउडर लेना है। और इसके बाद मैंने यहाँ पर डाला है डेढ़ कप के करीब मैदा। आप चाहें तो मैदे की जगह गेहूं का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने लिए यहाँ पर आधे चम्मच के करीब चीनी। आप चाहें तो चीनी का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हमें इसका एक सॉफ्ट सा डो रेडी कर लेना है। यहाँ पर मैंने पानी का यूज़ किया है। आप चाहें तो रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ दूध भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके बाद मैंने ऊपर से ग्रीस कर दिया है इसमें ऑयल और अब मैं इसे 20 मिनट के लिए रेस्ट पे रख दूँगी। 20 मिनट के बाद हम कुछ इसे इस तरह से स्ट्रेच करेंगे। इससे जो बीच बीच में मैदे में लम्स रह गए होंगे वो और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे। इस प्रोसेस को हमें करीब पाँच से सात मिनट के लिए करना होगा, जिससे आपका आटा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होगा। बिल्कुल इस तरह से आप देखेंगे तो इसमें लम्स नहीं आपको दिखेंगे। और फिर हमें इसे पाँच मिनट के लिए मैंने और रेस्ट के लिए रखा है। आप चाहें तो तुरंत भी इसे यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि ये कितना सॉफ्ट और चिकना सा रेडी हुआ है। इसके बाद हमें इसके पेड़े कट कर लेने हैं। यहाँ मैं थोड़े से मोटे पेड़े कट कर रही हूँ क्योंकि मैं थोड़े से बड़े नान आपको बताने वाली हूँ। पर सूखा मैदा लगाना थोड़ा सा ज़रूरी है, तो मैंने सरफेस पर थोड़ा सा मैदा फैला लिया है। इसके बाद मैंने थोड़ा सा रोटी पर भी लगाया था और अब हमें इसे बेल लेना है। शेप आप इसमें कुछ भी दे सकते हैं। आप चाहें तो इसे गोल भी बना सकते हैं या थोड़ा लंबे में भी बेल सकते हैं। मैंने इसे लंबे में बेला है और इसके बाद मैं इसके ऊपर लगाऊंगी कलौंजी। अगर आप चाहें तो इसके ऊपर हरा धनिया या गार्लिक वगैरह भी लगा सकते हैं। और फिर मैंने इसे हल्के हाथों से थोड़ा सा बेल लिया है जिससे कलौंजी हमारी और अच्छे से चिपक जाएगी। फिर मैंने इसके बैक साइड पर पानी लगाया है। पानी में आपको ज़रा भी कंजूसी नहीं करनी है। फिर मैंने एक गरम तवे में इसे चिपका दिया है अच्छे से। हमें इसे पकाने में करीब दो से तीन मिनट का समय जाएगा। जब इस तरह से कुछ बबल आने लगेंगे तो आप चाहें तो इसमें बटर, घी या फिर तेल लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर घी का यूज़ किया है। इसके बाद मैंने पैन को उल्टा करके इसे चारों तरफ से अच्छे से पका लिया है और गैस हमें मीडियम टू लो फ्लेम ही रखनी है, हम हाई नहीं रखेंगे। इसके बाद मैंने एक स्पैचुला की हेल्प से इसे निकाल लिया है और आप इसका कलर देख सकते हो कितना प्यारा आया है। वीडियो के लास्ट में मैं आपको दिखाऊंगी कि ये कितने सॉफ्ट बनकर रेडी हुए थे। डेढ़ कप मैदे से आप पाँच से छः नान आराम से बना सकते हैं। अब अगर मेहमान आए हैं और सब्ज़ी अच्छी बनी है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। पूड़ियों के साथ एक बार नान भी सर्व करके देखिए, उन्हें पसंद आएंगे क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट बनकर रेडी होते हैं। इसी तरह मैंने सेम प्रोसेस से मैंने दूसरे नान को भी रेडी कर लिया है और पैन पर डाल दिया है। इसके ऊपर बबल आने पर मैंने लगाया है घी। आप चाहें तो मैं फिर कह रही हूँ, आप तेल या कुछ भी यूज़ कर सकते हैं पैन को उल्टा कर कर। बस इसे पका लीजिए अच्छे से, चारों तरफ से ये कच्चा नहीं रहना चाहिए। इसके बाद मैंने इसे रिमूव कर दिया और आप देख सकते हैं इसका कलर भी कितना टेम्पटिंग सा आया हुआ है। चलिए मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। Look at the colour and size, wow. और अब मैं नान को तोड़ कर दिखाने वाली हूँ कि कितने सॉफ्ट बने हुए थे। आपको मेरी वीडियो में कुछ भी समझ नहीं आया है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर सकते हैं, वहाँ मैंने हर चीज़ को सही मेज़रमेंट में बताया है।